आज हम लोग अजीर्ण indigestion पर चर्चा करेंगे। आयुर्वेद ये कहता है कि खाना जब, भोजन जब पच जाता है, डाइजेस्ट हो जाता है, तो जो रस बनता है that is essence, वो रस धातु है, वो अमृत है। लेकिन यदि खाना पक्व न हो, पक्व शब्द का मतलब होता है पच जाना, अपक्व रहे तो उसको बोलते हैं कच्चा रहे, तो वो जो बिना पका हुआ खाने का जो एसेंस, जो रस बनता है, वो टॉक्सिन होता है, उसको आम की संज्ञा दी गई है। और ये रोगाणाम प्रथमो हेतु, ये रोगों का नंबर वन हेतु मतलब कारण होता है। अविपक्व, जो खाना पक्व न हुआ हो, अग्निमांद्येन, क्योंकि अग्नि नहीं है पेट में, यदि भूख कम है या भूख से ज्यादा खाना खा लिया तो खाना पचेगा नहीं, और ये कच्चा या अधपका खाना जब अंदर रस बनाता है, जब ये इसका जो रस बनता है जो भी, that is ama and that is toxin and cause for all diseases.